तो फाइनली गाइस, अगर आप भी snapchat का यूज करना चाहते हैं और आपको पता नहीं कि आप जो है snapchat पर खुद की आईडी या अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं, आईडी कैसे बना सकते हैं, तो आज की इस video में हम आपको बताएंगे कि आप जो है snapchat पर खुद की आईडी या अकाउंट को कैसे बना सकते हैं। तो इसके लिए चलना होगा आपको मोबाइल स्क्रीन पर। अगर आपने अभी तक इस video को लाइक नहीं किए हैं तो video को एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए चलते हैं मोबाइल स्क्रीन की तरफ।
तो उसके लिए सबसे पहले आपको जो है सो snapchat का जो एप्लीकेशन आता है इसको आपको प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेना होगा। तो इंस्टॉल करने के बाद जो है सो आपके फ़ोन में इंस्टॉल हो जाएगा और उसको आप जैसे ही पहली बार ओपन करोगे तो कुछ इस प्रकार से ओपन होगा। यहाँ पर देख सकते हैं आपको दो ऑप्शन मिलेगा, साइन अप और नीचे में देख सकते हैं लॉगिन। तो पहले से जो है सो यह इसका इंटरफेस चेंज हो चुका है। तो आपको क्या करना है, साइन अप पे क्लिक कर देना है। अगर आप पहली बार अकाउंट बना रहे हैं तो आपको जो है सो पहली बार में आपको ऊपर वाले साइन अप पे क्लिक करना है। साइन अप पे जैसे क्लिक करोगे तो कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आएगा, आपको जो है सो कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद परमिशन मांगेगा, इसको अलाउ कर देना है, फिर से अलाउ कर देना है। और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट एंड लास्ट नेम, तो आपको अपना नाम यहाँ पर इंटर कर देना है। तो मेरा नाम Govind singh है, तो यहाँ पर जो है सो हम Govind singh दे देते हैं। Govind singh अपना नाम आपको इंटर करने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ देना होगा। तो डेट ऑफ बर्थ यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं और सेलेक्ट करने के बाद ऊपर में यहाँ पर कंटिन्यू पे आपको फिर से क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं योर यूज़र नेम इज़, यानी आपका यूज़र नेम जो है वो यहाँ पर बन के तैयार हो चुका है जी seven seven zero zero four four five. तो अगर आपको लगता है कि ये यूज़र नेम हमारे लिए सही है तो आप इसको छोड़ सकते हैं, या अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ देख सकते हैं चेंज माय यूज़र नेम, तो आप इस पर क्लिक करके यहाँ से देख सकते हैं। अगर आपको अपने नाम से रिलेटेड रखना चाहते हैं तो वो यहाँ पर आपको टाइप कर देना होगा। अगर अवेलेबल होगा तो आपको जो है सो वो यूज़र नेम मिल जाएगा। जैसे हमने यहाँ पर टाइप किया गोविंद, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Govind three two one three two one जैसे हम यहाँ पर इंटर किए हैं यह अवेलेबल है, यूज़र नेम इज़ अवेलेबल लिखा चुका है। अब आपको यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक कर देना हो। जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर अब आपको अपना पासवर्ड सेट कर लेना है। ये जो snapchat एप्लीकेशन है इसका आपको पासवर्ड इंटर कर देना है। जो भी पासवर्ड यहाँ से आप रखना चाहते हैं वो पासवर्ड जो है सो यहाँ पर आपको इंटर कर देना होगा। तो चलिए हम यहाँ पर कोई सा भी पासवर्ड डाल देते हैं। पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का, तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना होगा। आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर सर्चिंग लेगा और सर्चिंग लेने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आपको अपना फ़ोन नंबर ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ चुका है। उसके बाद यहाँ पर नीचे में फाइंड पे क्लिक करना है। फाइंड पे आप जैसे क्लिक करोगे तो आपके नंबर पर ओटीपी आएगा और ओटीपी आपको जो है सो इंटर करना होगा, या फिर हो सकते हैं ऑटोमेटिकली जो है सो यह डिटेक्ट कर ले। तो चलिए हम यहाँ पर फाइंड पे क्लिक करते हैं।
आपने जैसे ही फैन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हैं लोडिंग ले रहा है। लोडिंग लेने के बाद जो है सो इसमें हमें ओटीपी का ज़रूरत नहीं पड़ा है, ऑटोमेटिकली जो है सो हो गया। अब यहाँ पर देख सकते हैं कुछ हमारे सामने नाम शो कर रहा होगा। इसमें पांच लोगों को दे, देख सकते हैं, पांच लोग यहाँ पर जो है सो टिक लगा हुआ है। इसको अगर आप फॉलो करना चाहते हैं, अपने फ्रेंड बनाना चाहते हैं तो यहाँ देख सकते हैं नीचे में और आपको शो करेगा, इस पर टिक लगा सकते हैं या नहीं तो आपको यहाँ पर प्लस ऐड फाइव फ्रेंड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। अब जैसे ही क्लिक करोगे तो कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आपको फिर से कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही क्लिक करोगे तो कुछ इस प्रकार का ऑप्शन आएगा, फिर से आपको परमिशन दे देना है। उसके बाद जो है सो आपको क्या करना है, उसके बाद यहाँ पर जो है सो आपको अपना फ़ोटो लगाना होगा। तो चलिए हम यहाँ से अपना फ़ोटो लगा देते हैं, या नहीं तो ऊपर में आपको स्किप का ऑप्शन मिलेगा, आपको स्किप पे क्लिक कर देना है, बाद में भी आप लगा लेना। तो चलिए स्किप पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से ऑप्शन आएगा। अगर आप इसका पासवर्ड वगैरह सेव करना चाहते हैं गूगल में तो सेव कर लीजिए, क्योंकि अगर आप पासवर्ड भूल जाएंगे तो बाद में परेशानी हो जाएगा। तो हम यहाँ सेव पे क्लिक कर देते हैं, टर्न ऑन पे क्लिक कर देते हैं, एलो कर देते हैं। उसके बाद देख सकते हैं फिर से परमिशन एलो हो गया। इस प्रकार से जो है सो अब आपका यहाँ पर अकाउंट बन चुका है। तो उसके बाद बारी आती है कि आप जो है सो इसका यूज कैसे करोगे। तो यूज करने के लिए हम आपको अलग से एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे। इस वीडियो में अगर बताएंगे तो बहुत लंबा हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, thanks for watching this video.